मित्रों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की चिर प्रतीक्षित वैकेंसी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी आपके सामने आ चुकी है। 411 पद हैं, इसमें अधिकतर पद समीक्षा अधिकारी के ही हैं, वो भी सचिवालय के। अब सोच सकते हैं कि ये कितनी इंपॉर्टेंट वैकेंसी है। इसके पहले जो आती थी सीटें, उसमें सीटें तो होती थी, इसमें बहुत सारी सीटें सहायक समीक्षा अधिकारी की होती थी, उसमें ओ लेवल माँगता था। इसमें ओपन सीटें हैं, ग्रेजुएशन माँगता है, ग्रेजुएशन चाहिए, और अधिकतर सीटें समीक्षा अधिकारी वो भी सचिवालय की हैं। बहुत कम सीटें लोक सेवा आयोग और राजस्व परिषद की हैं, निर्वाचन आयोग की बहुत कम सीटें, हालांकि पहले भी कमाती थी, लेकिन इसमें तो अधिकतर सारी लगभग जो है नाइन्टी परसेंट सीटें आपकी वहीं की हैं, समीक्षा अधिकारी सहायक सचिवालय की। अब इसको आपको क्रैक करने के लिए कुछ चीज़ों का ध्यान देना ज़रूरी है। पहले तो इसका पैटर्न समझिए क्या होता है, क्या क्या कौन कौन से एग्जाम्स होते हैं इसमें, उन एग्जाम्स में कौन कौन से पेपर होते हैं, उन पेपर में क्या क्या पूछा जाता है और उस पेपर में किस किस विषय से कितने कितने क्वेश्चन आते हैं, Cut off कितनी जाती है, इतनी सारी चीज़ें आप इस वीडियो में जान पाएंगे। सबसे पहले देखते हैं कि इसका पैटर्न क्या क्या होता है, कैसे कौन कौन से एग्जाम होते हैं इसमें। तो हम जानते हैं कि ये जो एग्ज़ाम होता है इसमें प्रारंभिक परीक्षा होती है, प्रारंभिक परीक्षा, और दूसरी होती है मुख्य परीक्षा। प्रारंभिक परीक्षा जो होती है, प्रारंभिक परीक्षा में दो पेपर होते हैं, gs का एक पेपर gs होता है, दूसरा होता है सामान्य हिंदी। सामान्य हिंदी gs 140 नंबर का होता है, सामान्य हिंदी 60, इसमें 140 प्रश्न होते हैं और इसमें 60 प्रश्न होते हैं और इसके 140 अंक भी होते हैं, 140 अंक यानी 140 मार्क्स होते हैं, इसमें 60 मार्क्स होते हैं। और निगेटिव मार्किंग, इसको आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं, ये होता है एक बटे तीन, यानी तीन प्रश्न में एक प्रश्न, अगर तीन प्रश्न गलत हो गए तो एक प्रश्न आपका सही चला जाएगा। तो एक बटे तीन माइनस मार्किंग होती है, वन बाई थर्ड वन, ये माइनस मार्किंग होती है, ठीक है। अभी आपको प्री का आपका समझ में आ गया, 140 नंबर ये और 60 नंबर की हिंदी, यानी 200 नंबर में पेपर बनता है। 200 नंबर में एक बटे तीन माइनस मार्किंग है। पहले जब माइनस मार्किंग नहीं थी, 200 नंबर में जब पेपर बनता था तो Cut off जाता था 140 प्लस जाता था। वैकेंसी के हिसाब से अक्सर मतलब चार पाँच सौ, चार सौ से ऊपर होती थी, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, तो Cut off जो हो जाती थी प्री की, वो जाती थी 140 प्लस, 140, 145 ऐसे जाती थी, मतलब इससे ज़्यादा नहीं जाती थी। लेकिन जब निगेटिव मार्किंग हो गई, निगेटिव मार्किंग में जो Cut off अब जाती है एक सौ, मान चलिए एक सौ तीस, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ बत्तीस, ऐसे जाती है Cut off, इतने मार्क्स। लगभग आप 130 के आसपास, 130 प्लस आप कर, कर आए हैं माइनस करने के बाद, तो प्री में लगभग चयन लगभग निश्चित होता है। 200 में अगर 130 है तो लगभग निश्चित है। 120 से ऊपर तो संभावना बनी रहती है, लेकिन 130 के ऊपर आपने अगर कर दिया तो पूरी तरह से 100% श्योरिटी होती है कि आपका प्री में चयन हो जाएगा। और इसमें तो 130 प्लस में आराम से हो जाएगा। अगर पेपर कैसा भी, पेपर का पैटर्न लगभग एक जैसा होता है। प्री का पेपर जो होता है या मेंस का पेपर जो होता है, इसमें स्टैटिक पेपर है। ये स्टैटिक पेपर मतलब इसमें बदलाव बहुत कम देखने को मिलता है। पीसीएस की तरह बदलाव इसमें नहीं होता है। हमने जितनी बार देखा है 2016, 2013, 2014, 2017, 2000 जितने भी इधर पेपर हुए हैं सब में एकदम स्टैटिक पेपर है। बस थोड़े से क्वेश्चन का डिफ़िकल्टी लेवल बस थोड़ा सा दाएं बाएं होता है, बाकी पेपर स्टैटिक होता है, लगभग एक ही पैटर्न पे होता है। अभी मैं बताता हूँ क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो ये चीज़ें आप अगर देख लें तो आराम से आप क्वालिफाई कर सकते हैं। 130 प्लस आप इसमें अगर कर देंगे, 411 सीटें हैं, पोस्ट कितनी है 411, इसमें जो है आप 130 प्लस करके आ जाएंगे तो हो जाएगा। 140 GS, 130 60 ये, इसमें 50 देखिए हिंदी में आपको 50 प्लस करना है, 50 प्लस अगर होता है तो अच्छा है, अगर पेपर मॉडरेट है या हल्का डिफ़िकल्ट है तो 50 प्लस, ठीक। और इसमें जो है आप 80 प्लस कर दीजिए, अच्छा स्कोर माना जाता। तो 80 प्लस और 50 प्लस 130 प्लस आराम से हो गया। तो इतना करके अगर 140 में 80 बहुत बड़ी बात नहीं है, अगर थोड़ा सावधानी से पढ़ेंगे तो हो जाएगा। इसमें 150 प्लस। अब बात आती है बात मुख्य परीक्षा। मुख्य परीक्षा में कौन कौन पैटर्न, कितने पेपर होते हैं? एक तो होता है gs, दूसरा होता है सामान्य हिंदी, और तीसरा होता है निबंध, और एक पेपर और होता है ड्राफ्टिंग या सामान्य हिंदी, उसको कहते हैं सामान्य हिंदी प्लस आलेखन। अभी बताते हैं इसमें क्या होता है। देखिए gs यहाँ 120 नंबर का होता है। कितने नंबर का? 120 नंबर का। और निबंध भी यहाँ 120 नंबर का होता है। तीन निबंध लिखने होते हैं 40-40 नंबर के, 120 नंबर का। सामान्य हिंदी यहाँ पर 30 क्वेश्चन, यहाँ पर 60 क्वेश्चन जहाँ आते थे 30 प्रश्न आते हैं जो होते हैं 60 अंक के, यानी एक प्रश्न 2 अंक का होता, 30 प्रश्न 60 अंक के। 120 प्रश्न 120 अंक। देखिए ये ऑब्जेक्टिव होते हैं दोनों पेपर, ऑब्जेक्टिव होता है ये, और सामान्य हिंदी जो आता है तीस प्रश्न, ये भी ऑब्जेक्टिव होता है। ठीक, ये दोनों ऑब्जेक्टिव होते हैं। हाँ, आपको निगेटिव मार्किंग मिलेगी। ये जो है निबंध होता है 120 नंबर का, तीन निबंध लिखने होते हैं, तीन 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 छः तीन नौ, हर सेक्शन में तीन तीन निबंध आते हैं, तीन निबंध हर सेक्शन से एक एक लेना होता है, तो चालीस चालीस नंबर के तीन निबंध 120। और सामान्य हिंदी और आलेखन में इसमें आपको लेटर लिखने होते हैं, ड्राफ्टिंग मतलब ड्राफ्टिंग करनी होती है, करीब 24 नंबर का आता है। इसके बाद शब्दावली आती है, प्रशासनिक शब्दावली लिखने को आती है, और कंप्यूटर संबंधित क्वेश्चन आते हैं। जिस तरह से ये ड्राफ्टिंग ये होता है आपका हंड्रेड मार्क्स का, हंड्रेड अंक का ये लिखित होता है। ये दोनों रिटर्न होते हैं, आप सब्जेक्टिव होते हैं। ठीक, ये भी सब्जेक्टिव होता है, ये भी सब्जेक्टिव होता है, ये सब्जेक्टिव ये सब्जेक्टिव निबंध। तो यानी सौ और एक सौ बीस कितना हुआ, दो सौ बीस और साठ अंक, दो सौ अस्सी एक सौ बीस यानी चार सौ अंक। मुख्य परीक्षा चार सौ अंकों की होती है और प्रारंभिक परीक्षा दो सौ अंकों की होती है। यहाँ आपको दो सौ अंकों में एक सौ तीस प्लस लाना है, यहाँ चार सौ में आपका कम से कम दो सौ पचहत्तर प्लस, यानी दो सौ पचहत्तर प्लस अगर आपका है, या दो सौ पचहत्तर प्लस क्या पहले आता था, पहले जब कट ऑफ जाती थी, अब जो है आप दो सौ पैंसठ प्लस ले आइए, दो सौ पैंसठ प्लस पे आपको सचिवालय मिल जाएगा। इसमें आपको दो सौ पैंसठ प्लस में सचिवालय मिल जाएगा। ये तो हो गई पैटर्न की बात, पैटर्न आप लोग समझ गए होंगे। इसके बाद आते हैं gs के प्रश्न की बात। gs जो प्रारंभिक परीक्षा में प्रश्न आते हैं, प्रारंभिक परीक्षा में जो gs के प्रश्न आते हैं वो कहाँ कहाँ से आते हैं देख लीजिए। एक तो gs में हिस्ट्री पूछी जाती है, दूसरा geography, polity, science, current affair, economics, UP, reasoning. Pre का हमने 2014 का लिया है, तो इसमें हमने देखा कि हिस्ट्री के जो प्रश्न थे 20 क्वेश्चन आए, प्रश्न आए हुए थे, और Geography के 26। प्री की बात कर रहे हैं 2014 के, लगभग हर साल यही पैटर्न, यही रेशियो होता है, दो एक क्वेश्चन आगे पीछे होते हैं। इसमें आपका जनसंख्या, Geography के अलावा वर्ल्ड Geography, इंडियन Geography, जनसंख्या नगरीकरण और पर्यावरण सब होता है इसमें। इसके अलावा पॉलिटी के कम आते हैं, सात क्वेश्चन आते हैं, साइंस के चौदह प्रश्न आते हैं और करंट अफेयर के छब्बीस प्रश्न आते हैं। करंट अफेयर बहुत आता है इसमें। इकोनॉमिक्स के पंद्रह आते हैं, यूपी का आठ क्वेश्चन और रीजनिंग के सोलह, कुल एक सौ चालीस क्वेश्चन में इस तरह बटा होता है। इसमें बाकी जो मिसलिनियस है।
तो 140 प्रश्न में हिस्ट्री, Geography इन दोनों का और करंट अफेयर, एक ये और एक ये, इसका मेजर रोल होता है। इसके बाद रीजनिंग 16 ये फिक्स है, 16 रीजनिंग आपको अच्छे से करके जानी है, क्योंकि यहाँ पर स्कोर होता है ठीक ठाक नंबर, क्योंकि इसमें गलत गलत होने के चांसेस कम होते हैं। इकोनॉमिक्स भी करंट इकोनॉमिक्स आपको पढ़ के जाना है, यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं ठीक ठाक। करंट अफेयर आपने देख लिया। साइंस से भी प्रश्न हर साल चौदह पंद्रह सोलह तक आ जाते हैं, तो साइंस भी आपको देखना है, बहुत कठिन नहीं आता है, लेकिन हल्के क्वेश्चन आते हैं, लेकिन आते हैं। जिनकी साइंस नहीं है उनके लिए कठिन हो जाता है। पॉलिटी सात आती है, हालांकि पॉलिटी पता नहीं क्यों कम देते हैं, लेकिन पॉलिटी सात क्वेश्चन आता है, हल ठीक ठाक क्वेश्चन आते हैं, बहुत कठिन नहीं होते हैं। तो इस तरह से 140 क्वेश्चन में ये आता है। आपको हिस्ट्री पढ़नी पढ़नी है, इसके अलावा Geography आपको बहुत अच्छे से पढ़नी है। Geography में पर्यावरण प्लस नगरीकरण, ये दोनों को भी पढ़ना है, और प्लस पर्यावरण नगरीकरण के अलावा पढ़ना है आपको वर्ल्ड Geography, इंडियन Geography, जो मुख्य मुख्य चीज़ें हैं। इसके अलावा पॉलिटी में जो आप कम से कम जो मुख्य अनुच्छेद हैं उसको पढ़ लीजिए, वहाँ से जैसे मूल अधिकार हो गया, नीति निर्देशक तत्व हो गए, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के संबंधित प्रावधान हो गए, 330, आर्टिकल 330, 31 या 280, इसके अलावा निर्वाचन आयोग, चुनाव आयोग, भाषा संबंधित, आपात उपबंध संबंधित, इस तरह से जो मेन मेन है उनको आप अच्छे से पढ़ लीजिए, वहाँ से प्रश्न आपको मिल जाएंगे। करंट अफेयर आपको लगातार देखते ही रहना है, करंट अफेयर के बिना काम नहीं चलना है। यहाँ ठीक ठाक क्वेश्चन आते हैं करंट अफेयर के। यूपी के भी आपको देखना है आठ क्वेश्चन, एग्रीकल्चर के भी आते हैं, एग्री एग्रीकल्चर के करीब पाँच से छः क्वेश्चन आते हैं। एग्रीकल्चर का हमने नहीं लिखा तो एग्रीकल्चर के भी क्वेश्चन आते हैं। अब आती बात मेंस की। मेंस हमने दो जगह दो दो हज़ार तेरह दो हज़ार सत्रह का लिया है, कौन कितने क्वेश्चन आए हुए हैं। तो हिस्ट्री के देखिए वहाँ बीस आया था प्री में, यहाँ हिस्ट्री के 2017 में 24 क्वेश्चन आए हैं, 2013 में 25, अंतर ज़्यादा तेरह और सत्रह दोनों के, लेकिन हिस्ट्री क्वेश्चन की संख्या लगभग कांस्टेंट है। Geography में इकतीस आया था 2013 में प्री में, वो मेंस में, और 28 क्वेश्चन आए थे सत्रह में। यानी अगर इसको क्वालिफाई करना, Geography आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए उसके क्वेश्चन। पॉलिटी के देखिए छः तेरह में आए थे प्री में, सात आ क्वेश्चन आया था सत्रह प्री में, और प्री चौदह में सात क्वेश्चन, ओ मेंस प्री चौदह में सात क्वेश्चन है, मेंस में छः, तेरह में छः, सत्रह में छः और में प्री में चौदह में सात, यानी सात सात छः, कोई चेंजिंग नहीं हुई है। इसी तरह साइंस में देख लीजिए, मेंस तेरह में ग्यारह क्वेश्चन आए थे, सत्रह में चौदह क्वेश्चन आए हुए थे, जबकि प्री में भी चौदह ही क्वेश्चन साइंस से आए थे चौदह में।
करंट अफेयर्स मेंस में कम आता है क्योंकि एक सौ बीस ही क्वेश्चन होते हैं तो स्पेस कम होता है। तो 15 क्वेश्चन 2013 मेंस में आए थे, 2017 मेंस में 10 क्वेश्चन आए थे, जबकि 2014 प्री में 26 क्वेश्चन आया हुआ है। और ये रेशियो हर एग्जाम में होता है लगभग। इकोनॉमिक्स के 5 क्वेश्चन 2013 मेंस में आए थे, 8 क्वेश्चन आए थे 2017 मेंस में, और 15 जो आए थे प्री 14 में। तो इकोनॉमिक्स के भी ठीक ठाक क्वेश्चन आ जाते हैं। यूपी के क्वेश्चन 11 आए थे 2013 मेंस में और 2017 मेंस में 10 क्वेश्चन आए हुए थे। यूपी के 8 क्वेश्चन आए हुए थे सत्रह, दो हज़ार सत-, दो हज़ार चौदह प्री में। देख लीजिए। रीजनिंग 10 क्वेश्चन मेंस में फिक्स है, 10 आता है, 10 एकदम फिक्स है, 10 नंबर का 10 क्वेश्चन आएगा, आप अच्छे से कर लेंगे तो 8-9 हो जाता है। जबकि प्री में 16 क्वेश्चन, और हर साल फिक्स है, लगभग 16 आते हैं रीजनिंग। एग्रीकल्चर के 6, यहाँ 5, यहाँ 5, यहाँ 6, तो एग्रीकल्चर के 6 क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन, 6 क्वेश्चन एग्रीकल्चर से आ जाते हैं, ठीक ठाक क्वेश्चन आ जाते हैं। तो इस तरह से ये जो है क्वेश्चन आप यहाँ से इसका स्टैटिक्स देख सकते हैं। इसका डिफ़िकल्टी लेवल भी लगभग सेम होता है, थोड़ा सा उटपटांग कभी भी पूछ लेते हैं, मतलब अलग टाइप के क्वेश्चन पूछ लेते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता है। बस अगर ज़्यादा उटपटांग हो जाता है तो Cut off में 1-2 नंबर का अंतर आ जाता है। अब 130 प्लस अगर आप हैं जनरल कैंडिडेट के लिए तो 130 प्लस में हो जाता है, बाकी ओबीसी में अंतर नहीं आता नहीं है। और बाकी लोगों के लिए 120 प्लस एस सी एस टी हैं तो 120 से 30 के बीच में अगर मार्क है तो आपका चयन होना। ये समीक्षा अधिकारी की बात कर रहे हैं, समीक्षा अधिकारी, सहायक की नहीं, समीक्षा अधिकारी। अब आते हैं सामान्य हिंदी में, प्री की बात करते हैं पहले। प्री सामान्य हिंदी जो होती है, ऑब्जेक्टिव जो 60 क्वेश्चन आता है, 120, 140 तो आता है, 140 आता है gs और 60 मार्क्स का आता है सामान्य हिंदी। तो इसमें 10 नंबर, 10 क्वेश्चन 10 नंबर का विलोम आ जाएगा, 10 क्वेश्चन पर्यायवाची, 10 क्वेश्चन तत्सम तद्भव, 10 क्वेश्चन विशेषण, 10 क्वेश्चन वर्तनी अशुद्धि, अशुद्धि दी रहेगी, शुद्ध करना है उसको, और अनेक शब्दों के एक शब्द 10 क्वेश्चन, यानी 60 क्वेश्चन। ये देखिए 6 सेक्शन से आते हैं, यानी विलोम, पर्यायवाची, तत्सम तद्भव, विशेषण, वर्तनी शुद्धि, एक शब्द, सब में से एक एक क्वेश्चन, दस दस क्वेश्चन आते हैं, 60 क्वेश्चन, 60 प्रश्न। ठीक, अभी 60 अंक के 60 प्रश्न आते हैं। अब 60 में 50 प्लस अगर आपने कर लिया यहाँ से, और प्रारंभिक परीक्षा में यहाँ अगर कर लिया 140 में 80 प्लस कर लिया तो 8 5 13, 130 प्लस हो गया, आपका काम हो गया, आप चयन, प्री में चयनित हो जाएंगे। मेंस की बात आती तो मेंस में अब आपको 275 प्लस लाना ही लाना है, 265 प्लस लाना ही लाना है। 260 से 65 के बीच में है तो संभावना पूरी होती है कि आपका चयन हो जाएगा निगेटिव मार्किंग में। निगेटिव नहीं थी 275 प्लस पे भी संभावना कम होती थी, कभी-कभी 280 प्लस चली जाती थी मेरिट, लेकिन अब 265 से ऊपर नहीं जाती है, आपका सचिवालय मिल जाएगा, 265 प्लस कर दिए हैं। और इसकी अगर आपको कोई कमेंट का कोई कुछ पूछना तो आप कमेंट बॉक्स में इसका कमेंट कर सकते हैं, कम पूछ सकते हैं। इसकी जो क्लास है सामान्य हिंदी की और gs की, इसकी रेगुलर इसी study with Sharan ias पर हम अपलोड करते रहेंगे। आपको समीक्षा अधिकारी जब एग्जाम फाइनल होने तक प्रारंभिक परीक्षा की जितना भी सिलेबस है, प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी हम पूरी करवा देंगे इसमें। तो आप रेगुलर विजिट करते रहिए। अगर आपने सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें और लगातार चैनल को देखते रहें, जिससे, अ, हम लगातार आप तक हमारी वीडियो पहुंचती रहे। Thank you for watching.